Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो मित्रों, यहाँ पर आज हम खेलने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग साइंस पासवर्ड पजल है और इसमें क्लास वन से लेकर के फाइव तक की साइंस की इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट इसमें दिए हुए हैं। ओके, और इसमें आपको बहुत मज़ा आएगा, नई नई चीज़ें आपको बताएंगे। ये युवराज बैच चल रहा है और मेरे साथ युवराज भी है यहाँ पे, और हम लोग मज़ेदार एक्टिविटीज़ यहाँ पे करेंगे। चलिए, और ये इंपॉर्टेंट है ओलंपियाड के लिए स्पेशली, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं activity number crossword puzzle 21 start कर रहा हूं और हमारे साथ युवराज बने हुए हैं। ए वन बाई वन करके हम ईच एंड एवरी क्वेश्चन आपको हम सॉल्व करके बताएंगे। तो चलिए पहला पार्ट स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर दो कॉलम्स बने हुए हैं, एक बना हुआ है अक्रॉस, अक्रॉस मीन्स दाएं से बाएं चलना है, और एक बना हुआ है आपके पास में क्या, डाउन। तो जल्दी जल्दी करेंगे, देर नहीं करेंगे, बहुत स्पीड के साथ हम लोग लगाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है आपके पास में फिफ्थ वाला, पाँच पॉइंट पे बताइए क्या कॉज करता है, which cause the damage to the ozone layer. Ozone layer atmosphere के ऊपर की लेयर होती है जो हम लोग की सन से निकलने वाले, सूर्य से आने वाले हार्मफुल रेडिएशन से हमारी रक्षा करती है, आप लोग जानते होंगे, है ना। तो ओजोन लेयर से हमारी क्या प्रोटेक्ट करता है, वो सॉरी वो विच कॉज, मतलब इसमें क्या कॉज करता है, कौन कारण है ओजोन लेयर के डैमेज का, बताइए।
Chlorofluorocarbon.
एग्जैक्टली, तो करेक्ट आंसर इसका क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो फिफ्थ से जाएगा सी एच, ओके क्लोरो की spelling C H L O R O, chloro, F L U O, F L U O R O and C A R B O N S.
O C A R B
Chlorofluorocarbons कई टाइप के होते हैं, एक टाइप के नहीं होते हैं, कई टाइप के होते हैं। तो वो क्या करते हैं, जैसे ये अर्थ है, अर्थ के ऊपर एक लेयर हुआ करती है, ओके। तो जैसे ही मान लो आप अपने घर से क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिलीज करते हो तो वो उस लेयर पे जाके होल कर देता है। क्या कर देता है, होल कर देता है।
O.
और जो सन से होता है बहुत तेज वाला रेडिएशन आता है अर्थ पे, और अगर आपकी इस स्किन पे आके गिर जाएगा तो आपकी स्किन डैमेज हो जाएगी, आपको कैंसर हो भी हो सकता है, ओके, स्किन डिजीज हो जाते हैं इससे।
Skin damage हो जाएगी और स्किन में भी कैंसर।
चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, बढ़िया मजा आ गया। पहला question, when magma erupts through the vent. Vent क्या होता है, जो इसका मुंह होता है ना, इसके मुंह का, when magma erupt through the vent it is called, इसको क्या बोलते हैं, जो मैग्मा निकलता है इट इज कॉल्ड, मैग्मा निकलने वाले क्या बोलते हैं, सात नंबर पे बताइए, जो निकलता है उसे क्या बोलते हैं, लावा।
मैग्मा मतलब मैग्मा लावा
क्या बोलते हैं, जो मैग्मा निकलता है उसे हम क्या बोलते हैं, लावा।
लावा
ओके, तो लावा की स्पेलिंग भी याद रखिएगा, L A V A. Okay, अगला, the ozone layer is the part of. देखो हमारे एटमॉस्फेयर में अलग अलग लेयर होती हैं, तो ओजोन लेयर किस लेयर का पार्ट है? ओज-, <clears throat> ओजोन लेयर ट्रेपोस्फेयर का पार्ट नहीं है बिल्कुल, ओजोन लेयर स्ट्रेटोस्फेयर का पार्ट है।
स्ट्रेटोस्फीयर
किसका पार्ट है?
स्ट्रेटोस्फीयर।
हाँ, ओजोन लेयर जो होता है स्ट्रेटोस्फेयर का पार्ट होता है। ओजोन लेयर जो होता है स्ट्रेटोस्फेयर का पार्ट हुआ करता है। ओके, तो चेक कर लीजिए, आंसर होगा इसका स्ट्रेटोस्फीयर। डन।
देखिए इस डायग्राम में थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा, ये जो डायग्राम आपके सामने आएगा वो ये देखिए, ये ओजोन लेयर है, यहाँ से आ रही है ozone layer. Okay, UV radiations होती हैं, UV A ultraviolet A ultraviolet B ultraviolet C. ये ओजोन लेयर है और ये जो ओजोन लेयर में जो अल्ट्रावायलेट सी रेडिएशंस होता है, इसको पूरे तरीके से ओजोन लेयर क्या करती है, रोक लेती है, ठीक है ना, और हमारी जो होती है इससे मदद करती है। और भी देख सकते हैं आप, बढ़िया बढ़िया डायग्राम यहाँ पे बने हुए हैं। ये देखिए तीन प्रकार के रेडिएशन है, तो एक तो अल्ट्रावायलेट ए को जाने देती है, बी को थोड़ा कम कर देती है और सी को बिल्कुल ना के बराबर कर देती है। तो ओजोन लेयर जो होती है आपकी बड़ी मददगार एक तरीके की लेयर है। समझ पा रहे हैं आप लोग, बताइए। हाँ, तो इस तरीके से देखिए, और बहुत सारी रेस तो टकरा करके ओजोन के लेयर से चली गई हैं। ओके, और हम बात कर रहे थे यहाँ पे कि ये किस रीजन में पाई जाती है एटमॉस्फेयर के, तो इसका नाम है स्ट्रेटोस्फेयर। कौन से रीजन में पाई जाती है? स्ट्रेटोस्फेयर। हाँ, ये देखिए स्ट्रेटोस्फेयर का डायग्राम आपको मैं दिखाऊं। सबसे पहले क्या होता है, ट्रोपोस्फेयर। क्या होता है? ट्रोपोस्फेयर, जहाँ पर मतलब मधु, मतलब हम लोग रहते हैं, हवा रहती है, पंख पंछी वगैरह रहते हैं, बर्ड्स वगैरह रहती हैं, वो ट्रोपोस्फेयर है। ट्रोपोस्फेयर के ऊपर कौन सा है? स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है ना। स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन लेयर है। Then इसके ऊपर कौन सा है? मीजोस्फेयर, है ना। और मीजोस्फेयर के ऊपर कौन सा? थर्मोस्फेयर है। और थर्मो के ऊपर सबसे बड़ा है एक्सोस्फेयर। तो जो सेकंड पार्ट है हमारा वो स्ट्रेटोस्फेयर है। कौन सा है? स्ट्रेटोस्फेयर है, जिसमें ओजोन लेयर पाई जाती है, वो स्ट्रेटोस्फेयर है। चलिए अगले पार्ट को पढ़ते हैं। Harmful substance added to the environment are called. जो हार्मफुल सबस्टांस एनवायरनमेंट में मिलाए जाते हैं, जैसे धुआं, गैस, गंदा पानी, है ना, इन सबको हम क्या बोलते हैं बताओ एक शब्द में?
पॉल्यूटेंट
इनको हम बोलते हैं पॉल्यूटेंट्स। क्या बोलते हैं हम?
Pollute
Okay, P O double L U T A N T S. Spelling का खास ध्यान रखा करिए, क्योंकि हाँ, पॉल्यूशन करने वाले, पॉल्यूशन तो होता है प्रदूषण, प्रदूषण, पॉल्यूशन करने वाले, और प्रदूषण करने वाले को कौन बोलते हैं?
पॉल्यूशन क्यों
प्रदूषक। क्या बोलते हैं?
पॉल्यूशन
तो हिंदी में प्रदूषक होता है और इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं पॉल्यूटेंट्स। क्या बोलते हैं?
पोल्यूट
पॉल्यूटेंट्स। क्लियर हो गया? चलिए अब ये तो हो गया left to right six eight tenth question हो गया। अब हम बात करते हैं टॉप टू डाउन क्वेश्चंस की। ओके, तो डाउन क्वेश्चन भी, भी हमारे पास है, आप बाद में इसको भर लीजिएगा, अभी देख लीजिए डाउन में। पहला क्वेश्चन है, following occurs when river spills over the bank overflows on the surrounding areas. कह रहा है कि क्या होता है जब नदियां जो होती हैं सराउंडिंग एरियाज को तोड़ करके उसको ओवरफ्लो कर जाते हैं, फिर इसको फ्लड बोलते हैं, F L double O D. Flood का हिंदी मीनिंग होता है बाढ़। ओके, then इसके बाद क्वेश्चन कहता है कि following is the inner most layer forming the centre of the earth. ये देखो भाई, इसमें तो बना भी हुआ है, ये सेंटर का जो इनर मोस्ट पार्ट होता है, ये जो येलो कलर का दिख रहा है, इसको क्या बोलते हैं पता आपको? इसको कोर बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? कोर बोलते हैं, क्रस्ट नहीं बोलते हैं। क्रस्ट तो ऊपर का पार्ट होता है सबसे, क्रस्ट किसका पार्ट होता है?
ऊपर का।
ऊपर का, इसको कोर बोलते हैं। इनर मोस्ट लेयर, पृथ्वी की सबसे अंदर की लेयर क्या होती है? कोर। और ये इसमें आपको पता होना चाहिए, दहकता गर्म लावा इसके अंदर भरा हुआ है, सारे मेटल्स पिघले हुए फॉर्म में इसके अंदर है ना, आयरन, हाँ आयरन बहुत ज़्यादा है इसके अंदर।
आयरन सबसे
चलिए अगला, अगला क्वेश्चन है, sun generates the huge amount of light energy and heat energy by which reaction. Sun के अंदर कौन सी रिएक्शन होती है?
न्यूक्लियर फ्यूजन
वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छी। न्यूक्लियर फ्यूजन। न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होता है, दो छोटे न्यूक्लियाई मिल करके एक बड़ा न्यूक्लियाई बनाते हैं। ओके, मतलब कुछ ऐसा, वो, वो बाद में डिस्कस करेंगे।
और वो एटम वाली चीज़
दो छोटे न्यूक्लियस, एक न्यूक्लियस कुछ हुआ करता है, अभी छोटी क्लास में हो आप, तो वो मिल करके एक बहुत बड़ा न्यूक्लियस बनाते हैं और जिसमें बहुत सारी एनर्जी निकलती है, तो उसको बोलते हैं न्यूक्लियर, इसे बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन।
भी इसके अंदर
क्या बोलते हैं?
न्यूक्लियर
न्यूक्लियर फ्यू, इसे बोलते हैं हम न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है ना।
फ्यूजन।
तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे फ्यूजन हुआ करता है, ठीक है ना। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन हुआ करता है। एक होता है न्यूक्लियर फिजन, एक क्या होता है न्यूक्लियर फिजन। तो फ्यूजन और फ्यूजन दोनों अलग-अलग चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ कि फिजन और फ्यूजन दोनों ही अलग चीज़ें हैं। जो न्यूक्लियर फिजन होता है, जिसकी spelling F I double S I O N है, फिजन का मतलब होता है एक बड़ा न्यूक्लियस होता है वो छोटे न्यूक्लियस में टूटता है, छोटे न्यूक्लियस में टूटता है, समझ गए ना। तो जब कोई एटॉमिक बॉम्ब फटता है ना, तो उसके अंदर यही रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर फिजन। क्या होती है, समझ में आ गया ना।
न्यूक्लियर फिजन
न्यूक्लियर फिजन ही होती है जब एटॉमिक बॉम्ब टूटता है, फटता है, तो इसमें न्यूक्लियर फिजन होती है। फिजन में क्या होता है, एक बड़ा न्यूक्लियस टूट करके छोटे न्यूक्लियस में बदलेगा, ओके। और फ्यूजन में क्या होगा, दो छोटे न्यूक्लियस मर्ज होकर के क्या बनाएँगे, बड़ा, ओके। तो ये क्या हो गया, फ्यूजन। फ्यूजन का मतलब होता है मिलना, फ्यूजन का मतलब मिलना।
मिलना।
तो जो फ्यूजन रिएक्शन में ही होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, less than half lighted moon is called moon. बताओ भाई, आधे से कम लाइट वाला मून जो होता है, मतलब आधे से कम छोटा वाला मून, इस तरीके का मून जो होता है उसको आप क्या बोलते हैं?
आधे से कम।
हाँ, आधे से कम लाइट वाले मून को आप क्या बोलते हो? Less than half lighted moon, ठीक ना भाई। हाफ मून तो जानते होगे आप, बिल्कुल आधा, ओके।
हाँ।
फुल मून जानते होगे, पूर्णिमा। अब मगर जब आधे से ये कम होना शुरू हो जाता है, मान लो जैसे कि मान लो ये इतना पार्ट आपको विजिबल है, इतना पार्ट, ओके, तो बताओ हाफ लाइटेड मून को क्या बोलोगे आप? <clears throat>
नहीं पता।
इसका एक बहुत ही प्यारा सा नाम है साइंस में, इसे बोलते हैं क्रेसेंट। क्या बोलते हैं?
कैसे?
हाँ, C R E S C E N T, इसका नाम होता है क्रेसेंट। चलिए अगला question, the amount of water vapour in air is called. पानी में जो भाप की मात्रा होती है उसको क्या बोलते हैं?
ह्यूमिडिटी।
वेरी नाइस, ये ह्यूमिडिटी होती है, और जब ये बढ़ जाती है तो उमस बढ़ जाती है, हमको बहुत ज़्यादा चिपचिपी गर्मी लगती है, हमारे बॉडी से पसीना बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है ना, ये ह्यूमिडिटी होती है।
गरम चीज़ के ऊपर हाथ रखे तो हाथ पे पानी आए।
हाँ एग्जैक्टली, वो ह्यूमिडिटी की वजह से होता है, क्योंकि वेपर बढ़ जाती है ना, तो वो वेपर हुआ करती है। क्या होती है? वेपर। और ऐसे ही एटमॉस्फेयर में अगर वाटर वेपर बढ़ जाती है, अगर हमारे जहां हम रहते हैं आसपास के वातावरण में वाटर वेपर बढ़ जाती है, तो उसको हम कहते हैं ह्यूमिडिटी बहुत बढ़ गई, ह्यूमिडिटी बहुत बढ़ गई।
गर्मी बहुत
अगर कभी आप कोस्टल एरिया में समुद्र के आजू बाजू कहीं पर जाएंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होगी, वहाँ पर ह्यूमिडिटी क्या होगी, बहुत ज़्यादा होगी।
गोवा बहुत ज़्यादा।
चलिए आइए देखते हैं।
मुंबई मुंबई में क्यों होती है?
एग्जैक्टली समुद्र के किनारे है मुंबई, तो मुंबई में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी ना। कोस्टल एरिया जितने भी हैं समुद्र के किनारे वाले एरिया, उनको कोस्टल एरिया बोलते हैं, ठीक है ना।
कोस्टल मतलब
चेन्नई हो गया, मुंबई हो गया, इनमें सब में ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है। चलिए अगला है which is the simplest way to purify water. पानी को प्यूरिफाई करने का बहुत ही सिंपल तरीका हर, हर घर में इस्तेमाल होती है बॉइलिंग।
बॉइलिंग
एग्जैक्टली क्या है?
बॉइल
बॉइलिंग। तो ये भी हो गया हमारे पास, ये पहला हो गया। ये देखिए ये क्रेसेंट कहलाता है, क्या बोलते हैं इसको?
क्रेसेंट
क्रेसेंट कहलाता है, ठीक है ना। और ये क्या कहलाता है ऊपर का जिसको माउथ होता है, इसको वेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको?
वेट
वेंट बोलते हैं। ये पूरा का पूरा वोल्केनो है, ये वेंट है, और इससे जो निकल रहा है उसको हम क्या बोलते हैं? लावा।
लावा लावा
क्या बोलते हैं? लावा, ठीक है ना। <clears throat> ठीक है ना। और जब तक ये लावा अंदर रहता है, इसके, इसके अंदर वेंट के अंदर, बाहर नहीं निकलता, बाहर निकलने के बाद इसका नाम लावा, लावा हो जाता है। और जब तक ये अं-, अंदर रहता तो इसका नाम रहता है मैग्मा।
मैग्मा
क्या नाम रहता है?
मैग्मा
मैग्मा। तो बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें हमें पता चली यहाँ पर पहली वर्कशीट में। सो अब चलते हैं, चलिए क्रॉसवर्ड में हम चलते हैं ट्वेंटी में। तो क्या है our environment and the universe. तो इसमें हमको एनवायरनमेंट और यूनिवर्स के बारे में पढ़ना है। एनवायरनमेंट में हमारे क्या क्या है? एनवायरनमेंट को हिंदी में हम लोग बोलते हैं वातावरण।
पर्यावरण
हाँ बिल्कुल सही, पर्यावरण, वेरी गुड, पर्यावरण। उसको मैं वातावरण बोलने वाला था, वातावरण को सराउंडिंग बोलते हैं, बट एनवायरनमेंट होता है पर्यावरण। पर्यावरण क्या होता है? हमारे चारों चीज़ों की, मतलब जो भी चीज़ें होती है प्रकृति को मिला करके, प्रकृति और ह्यूमन बीइंग, मतलब कि कुछ चीज़ें जो हैं जो नेचर ने बनाई हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो नेचर ने नहीं बनाई हैं, उनको मिला करके जो पूरा का पूरा एरिया बनता है उसको हम क्या बोलते हैं? एनवायरनमेंट। तो जो चीज़ें इंसानों ने बनाई हैं, जो चीज़ें, जो चीज़ें प्रकृति ने बनाई है उसको हम बोलते हैं बायोटिक। क्या बोलते हैं?
बायोटिक
बायोटिक। और जो नहीं बनाई है उसे हम बोलते हैं अबायोटिक। क्या बोलते हैं?
अबायोटिक
तो एक तरीके से ये समझ सकते हो कि, अ, इन दोनों चीज़ों को मिला करके जो सब कुछ जहाँ हम रहते हैं, हम जहाँ भी रहते हैं वो हमारा एनवायरनमेंट है। वो क्या है हमारा एनवायरनमेंट। आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चंस है। तो सामने एक पॉलीथीन का पैकेट दिखाई दे रहा हमें, ओके। और ये देखिए यहाँ पे लैंडस्लाइड हो रहा है मेरे ख्याल से इस डायग्राम में, देखिए थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इसको, ये क्या दिख रहा है मेरे को? लैंडस्लाइड होता हुआ।
लैंडस्लाइड
अब आइए देखते हैं ये क्वेश्चंस हैं, इसको आप फिल करके मेरे को देंगे, मैं इसके आंसर्स आपको डायरेक्टली बता देता हूँ जिससे टाइम खराब ना हो। चलिए, हाँ, कह रहा है क्वेश्चन कि mass of the rock sliding down a mountain is called landslide. भाई अगर रॉक यानी चट्टानों का जो मास है वो गिरता है तो उसको क्या बोलते हैं?
लैंडस्लाइड लैंडस्लाइडिंग
लैंडस्लाइडिंग। तो इसे बोलते हैं लैंडस्लाइड या लैंडस्लाइडिंग। ओके, देख लीजिएगा काउंट करके कितने वर्ड आएंगे उसके हिसाब से भर दीजिएगा। The size of the lighted part of the moon decrease from full moon to the new moon. देखो भाई, जो lighted part of the moon decrease करता है ड्यूरिंग किस फेज में, एक मतलब कि from full moon to the new moon, मतलब कि फुल मून से लेकर के नए मून में डिक्रीज करता है, ऐसा कब होता है? डिक्रीजेस फ्रॉम मतलब कि पूरा मून रहता है और वो फिर धीरे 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 होके छोटा होता जाता है, वो किस पार्ट में डिक्रीज करता है उसको क्या बोलते हैं? उसको क्या बोलते हैं?
नहीं पता।
<clears throat> उसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं वैनिंग। क्या बोलते हैं?
मैं
Waning, W A N I N G, उस प्रोसेस को बोलते हैं वैनिंग।
मतलब।
कैसी प्रोसेस हो
वेनिंग फ़ेज़ अरे भाई जैसे आपके पास ये पूरा मून है, बोलो हाँ। पूरा मून पहले इतना इतना काला हो गया, बोलो फिर इतना काला हो गया, फिर इतना काला हो गया, फिर इतना काला हो गया, फिर इतना काला हो गया। मतलब मून लगातार घट रहा है कि नहीं घट रहा है?
हाँ फिर दिखेगा ही
और एक दिन आएँगे आपके पास मून इतना पतला सा हो जाएगा, बोलो हाँ। फिर एक दिन गायब हो जाएगा, फिर कौन सी, जिस दिन काला हो जाएगा पूरा मतलब गायब हो जाएगा तो जिस दिन काला हो जाएगा तो मून आपको दिखाई नहीं देगा, उस दिन होगी अमावस की रात।
गायब ही हो जाएगा।
कौन सी रात होगी?
अब वापस।
अमावस। समझ गए ना? वैसे डरवाते हैं लोग इसको अमावस की रात कह के, ऐसा कुछ है नहीं। सिंपली क्या होता है कि <clears throat> ये जो सन की लाइट पड़ती है इस पर है ना, तो वो उस पर लगातार कम होती जाती है, तो इस वजह से ये रोटेशन की वजह से कुछ होते हैं कंसेप्ट।
और वो चंद्र ग्रहण मंत्र ग्रहण
हाँ वो भी आएगा, एक सोलर एक्लिप्स और ये जो होता है उसको हम बोल बताएँगे, अभी बात करेंगे, है ना। चलिए देखिए अगला है the lower the lower most part layer of the atmosphere. Atmosphere की सबसे नीचे वाली लेयर क्या कहलाती है बताइए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन अभी मैंने आपको बताया भी था। एटमॉस्फेयर की सबसे नीचे वाली स्फीयर का नाम है ट्रोपोस्फीयर।
ट्रोपोस्फियर ट्रोपोस
क्या नाम है? ट्रोपोस्फीयर। और जहां पर ये यूवी गैस पाई जाती है उसके जस्ट ऊपर होती है, कौन सी होती है उसका नाम?
यूवी ऊपर।
स्ट्रेटोस्फीयर। और उसके ओजोन होती है, बिल्कुल सही, ओजोन, मैंने यूवी बोल दिया गलती से, ओजोन।
स्ट्रेटोस्फीयर जहाँ पर ओजोन
और ये होती है ट्रोपोस्फीयर, बिल्कुल सही बात है, ओजोन ओ थ्री से टकराती है।
ओजोन से टकराती है।
Okay, yes. <clears throat> The lower most layer of the atmosphere is troposphere, ठीक है ना।
troposphere
और अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number eight. Pouring out clean water into the another container without disturbing the sediments is called. लो भाई कह रहा है pouring out clean water without disturbing, ठीक है ना, clean water without into the another container without disturbing the sediments. देखो ये देखो ये बहुत बढ़िया डायग्राम दिया हुआ है। मान लो आपके पास कोई रेत है, रेत आपने पानी भर रखी है, थोड़ी देर आप क्या करो, कंटेनर को छोड़ दो तो रेत नीचे नीचे बैठ जाएगी ना, और पानी ऊपर आ जाएगा।
हाँ।
अब क्या करिए, आप पानी को बड़े प्यार से आराम से उठाइए जेंटली, और एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में पानी को भर लीजिए। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं यहाँ पे ये पूछा गया है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इस प्रोसेस का नाम है बेटा डिसेंटेशन। क्या नाम है?
डिसेंट
डिसेंटेशन। क्या नाम है इस प्रोसेस का?
डिसेंटेशन
जी हाँ, इस प्रोसेस को बेटा डिसेंटेशन बोलते हैं। So this process is called decantation. अगला क्वेश्चन है आ एलेक्स, मतलब कह रहा है कि ग्रहण होता है, कौन सा ग्रहण? The take place when the moon comes in between sun and earth. तो बताइए जब मून बीच में आ जाता है तो कौन सा एक्लिप्स होता है? देखिए यहाँ पे मून आ गया बीच में, ये क्या आ गया? मून आ गया बीच में।
सूर्य
ये देखिए मून आ गया बीच में, तो मून के इधर आने से अर्थ के इतने फेस पे, जैसे मान लो ये मून पहले नहीं था यहाँ पे, पहले ये मून यहाँ पे नहीं था, तो देखिए सन की ये लाइट पूरी इतने से लेकर के इतने फेस पे पड़ रही थी कि नहीं पड़ रही थी बताइए, है ना?
हाँ पढ़ रही थी।
पूरी इतने फेस से इतने फेस पे पड़ रही थी लाइट, बोलिए ऐसा नो।
अब मून आ गया है तो क्या बनेगी? बाकी जगहों पर मून की छाया बनेगी। क्या बनेगी? मून की छाया। क्योंकि जब कोई चीज़ किसी के सामने आ जाती है तो क्या बनती है उसकी?
छाया।
छाया बनती है। तो देखिए इतने फ़ेज़ में, ये देखिए यहाँ वाला फ़ेज़ और यहाँ वाला फ़ेज़, इतने फ़ेज़ में कुछ दिखाई देगा क्या? सन की लाइट आएगी कि नहीं आएगी?
नहीं है।
ओके, मून की छाया बनेगी, समझ गए ना? तो इसको बोलते हैं सोलर एक्लिप्स। क्या बोलते हैं इसको?
सन एक्लिप्स नहीं कहते।
नहीं, सन एक्लिप्स नहीं बोलते हैं, सन का ही नाम है सोलर। सन का नाम क्या है?
सोलर।
सोलर। तो इस एक्लिप्स को क्या बोलते हैं?
वो सूर्य ग्रहण।
सोलर एक्लिप्स। हाँ, सूर्य ग्रहण। ठीक है, आ गया समझ में ना? क्लियर हो गया?
हाँ।
हाँ, तो इसे हम बोलते हैं सोलर एक्लिप्स। यहाँ पे क्या था? सन और अर्थ के बीच में कौन आ गया? मून। तो यहाँ पे सन था और यहाँ पे अर्थ थी और इसके बीच में कौन आ गया? मून। तो इसको बोलते हैं सोलर एक्लिप्स। क्या बोलते हैं?
सोलर एक्लिप्स।
और अगर इसे हिंदी में बोलते हैं सूर्य ग्रहण। क्या बोलते हैं?
सूर्य ग्रहण।
अगर सन और मून के बीच में अर्थ आ जाए तो इसे बोलते हैं चंद्र ग्रहण।
सन के और मून के बीच में अर्थ आ जाए चंद्र ग्रहण चंद्र ग्रहण।
क्या बोलते हैं? चंद्र ग्रहण। तो बस यहाँ पे अर्थ आ जाएगी, यहाँ पे मून आ जाएगा। ओके, तो मून पे लाइट नहीं गिरेगी तो मून मून ब्लैक हो जाएगा। तो इसे बोलते हैं चंद्र ग्रहण। इंग्लिश में इसे बोलते हैं लूनार एक्लिप्स। क्या बोलते हैं?
लूनर
हाँ, क्योंकि मून का नाम है लूनार। क्या है मून का नाम?
लूनर इंग्लिश में पाया सिनोनम
हाँ, तो इसे लून, जी हाँ बिल्कुल इंग्लिश में साइनोनिम है। यस, सो ये lunar. So layer on the earth है, चलो ये तो हो गया नाइन्थ वाला question. Layer on the earth which is rocky, brittle and broken in many pieces is called. Earth की वो लेयर जो है रॉकी, जिसमें पहाड़ हैं, ब्रिटल कमजोर है और जिसको ब्रेक, ब्रिटल मतलब जिसको आप तोड़फोड़ कर सकते हो, तोड़फोड़ हथौड़ा मारने पर टूट जाए, उसे बोलते हैं ब्रिटल।
कर सकते
हिंदी में बोलते हैं भंगुर। क्या बोलते हैं?
भंगुर
भंगुर। जैसे कोयला होता है ना, पत्थर मारने पे टूट जाता है, मगर आयरन तो नहीं टूटता ना, तो आयरन ब्रिटल नहीं है।
हाँ नहीं
बेटा देख क्या बाहर। ओके, तो इस लेयर को हम जो अर्थ की अपर मोस्ट लेयर होती है जो कि ब्रिटल होती है, ब्रिटल मतलब चोट करो तो टूट जाती है, broken in many pieces is called what? इसको हम बोलते हैं अर्थ क्रस्ट। क्या बोलते हैं इसको हम?
Earth crust
earth crust, ठीक है ना। इसको सिंपली क्रस्ट भी आप बोल सकते हो, अगर आपके पास लग जगह नहीं होगी इसमें तो सिंपली उसका मीनिंग क्या होगा, क्रस्ट। इसका पूरा नाम है अर्थ क्रस्ट, ठीक है ना। चलिए अब डाउन सेगमेंट में आते हैं। डाउन सेगमेंट क्या कह रहा है? The opening is the earth crust out of which magma comes out are called. Earth की क्रस्ट में जो जगह होती है कहीं कहीं पर, उससे मैग्मा बाहर निकलने की कोशिश करता है, उसको हम क्या बोलते हैं? वोल्केनो।
वोल्केनो
यस एग्जैक्टली, तो ये क्या होता है? वोल्केनो। ओके, वोल्केनोज, क्योंकि प्लूरल करोगे तो वोल्केनोज आ जाएगा। ओके, और सिंगुलर की बात करोगे तो वोल्केनो। प्लास्टिक कैसा मटेरियल है? प्लास्टिक, ओ भाई प्लास्टिक बायोडिग्रेडेबल नहीं है, प्लास्टिक नॉन बायोडिग्रेडेबल है, क्योंकि प्लास्टिक को तुम कई सालों तक जमीन के अंदर गड़ा दो, वो कभी डिग्रेड नहीं होता, वो कभी अपने आप खत्म नहीं होता।
बायोडिग्रेडेबल नहीं
मगर किसी की लाश को अगर आप ज़मीन के अंदर गड़ा देते हो तो वो अपने आप गायब हो जाएगी कुछ दिनों में।
दिखेगी नहीं।
समझ में आया ना?
कुछ दिनों
उसकी हड्डी बस बचेगी। जी हाँ, ठीक है ना। यस, तो जैसे हाँ वो भी एक समय के बाद वो भी बहुत कुछ कम हो जाती है, बट प्लास्टिक की बात हो रही है तो प्लास्टिक कैसा बायोडिग्रेडेबल है कि नॉन बायोडिग्रेडेबल?
और हड्डी भी हो जाएगी थोड़ी। Non biodegradable
तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको नॉन बायोडिग्रेडेबल। ओके, तो N O N B I O D E G R A D E, okay, degradable, A B L E, समझ में आ गया ना? डिग्रेडेबल, सॉरी ए ई नहीं आएगा, क्लियर हो गया ना, नॉन बायोडिग्रेडेबल। चलिए अब अगला है, following gases absorb the heat emitted by the earth surface. इसमें से कौन सी गैसेस हैं जो अर्थ सरफेस से निकलने वाली हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हो? देखो बहुत सारी गैसेस होती हैं, उन गैसेस को नाम दिया गया है ग्रीन हाउस गैसेस। क्या नाम दिया गया है?
green house gases
इसमें मेनली होती है कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होती है?
carbon dioxide
carbon dioxide, water vapour, है ना। तो यहाँ पर ये जो गैसेस होती हैं जो एब्जॉर्ब कर लेती हैं, इन गैसेस का नाम दिया गया है green house gases.
हाँ। Green house तो उसको भी कहते हैं ना, वो जहाँ प्लांट्स को
हाँ वो भी वो भी होता है, वो भी ग्रीन हाउस भी होता है, उसको हर्बेरियम भी बोलते हैं, है ना।
हर
जहाँ, हाँ हर्बेरियम, जहाँ पे हरे प्लांट को रखा जाता है एक तरीके से। देखते हैं, चलो अगर इसका डायग्राम मिल जाती है तो आपको मैं दिखाता हूँ हर्बेरियम का। तो देखिए ग्रीन हाउस एक तो आर्टिफिशियली जो होता है ग्रीन हाउस ये बनाया जाता है जिसमें प्लांट को रखा जाता है बंद दीवारों के अंदर, बंद दीवारों के अंदर।
बंद नहीं होती, थोड़ी ऊपर से बंद हो।
हाँ, भाई हाँ वही तो, मतलब कि लाइट तो आनी चाहिए ना, लाइट नहीं आएगा तो पौधे कैसे बनाएंगे अपना खाना, है ना। तो मगर यह कांच का रहता है, किसका रहता है?
पाँच।
कांच का। तो इसको भी ग्रीन हाउस बोलते हैं। बट ग्रीन हाउस एक इफेक्ट भी हुआ करता है हमारे एटमॉस्फेयर का। क्या होता है? इफेक्ट भी होता है एटमॉस्फेयर का, जिसकी वजह से अर्थ गर्म रहती है, जिसकी वजह से अर्थ गर्म रहती है।
गर्म है।
अगर ग्रीन हाउस खत्म हो जाएगा तो हम लोग ठंड में सब मर जाएंगे जम करके, समझ गए ना। तो इसको बोलते हैं ग्रीन हाउस गैसेस। तो वो जो गैसेस काम करती हैं ग्रीन हाउस करने के लिए, उनको हम क्या बोलते हैं? Green house, green house effect होता है, और उन गैसेस को क्या बोलते हैं?
Effect
ग्रीन हाउस गैसेस, समझ गए ना। जिसमें मेनली क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है, ओके। और हाँ कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर बहुत इंपॉर्टेंट है।
mainly
चलो अगला बताना है कि 21% गैस कौन सी है।
oxygen
बिल्कुल सही बात है भाई, 21% जो गैस है वो कौन सी है? ऑक्सीजन है और नाइट्रोजन है।
seventy two percent के आसपास नाइट्रोजन
बिल्कुल सही बात है, 72 के आसपास हमारे, हमारे एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा गैस कौन सी प्रेजेंट है?
नाइट्रोजन
नाइट्रोजन प्रेजेंट है, ठीक है ना। तो ऑक्सीजन हमारे पास 21% है और बाकी जो बच जाएगा उसमें 5-8 बाकी कार्बन डाइऑक्साइड, बाकी गैसेस जितनी भी हैं वो सब प्रेजेंट है।
कार्बन डाइऑक्साइड
चलिए तो ये भी हो चुका हमारा। अब चलते हैं इन्वायरमेंटल इशू। जानते हो इन्वायरमेंटल इशू, देखो भाई क्या हो रहा है यहाँ पे, कहीं पर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, है ना, कहीं पर देखो सूखा पड़ा हुआ है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे हाँ ये ड्रॉट हो गया है यहाँ पे, I think कुछ कचड़ा भी पड़ा हुआ है यहाँ पे, शायद लोगों ने जंक फेंक दिया है, हाँ है ना।
ये नहीं पड़ा हुआ है। Drought
टू मच नॉइस, हाँ बहुत बहुत ज़्यादा हल noise pollution, बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है, एयरप्लेन उड़ रहे हैं, व्हीकल्स चल रहे हैं, इंडस्ट्रियों के शोर हो रहे हैं, और कहीं पार्टी चल रही तो म्यूज़िक हो रहा है, और नेबर्स का डॉग बार्क कर रहा है, मतलब पड़ोसी का कुत्ता भौंक रहा है।
noise pollution
ये देखो भाई ये क्या हो गया इसको, ये एयर पोल्यूशन से परेशान हो चुका है। एयर पोल्यूशन से क्या हो गया है?
air पोल्यूशन तो क्या होता है?
हाँ देखो इसीलिए तो इनहेल कर रहा है ना, देखो इसको अस्थमा हो गया है। क्या हो गया है?
अस्थमा जिसमें सांस नहीं ले सकते।
अस्थमा। जी हाँ, तो इसको अस्थमा की बीमारी हो गई है। और ये देखो क्या हो रहा है, ये ये रेनिंग हो रही है, मगर ये एक विशेष प्रकार, एग्जैक्टली ये एसिड रेन है।
एसिड रेनिंग
कौन सी रेन है?
एसिड रेन जिसकी वजह से ताजमहल येलो पड़ने लगा।
एग्जैक्टली ये येलोइश हो रहा है ना, येलोइश टप कलर का। तो देखते हैं कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। सबसे पहले अक्रॉस देखते हैं। ओके, सबसे पहले बात करते हैं कि नॉइस लेवल को किसमें मेजर किया जाता है। भाई नॉइस लेवल को मेजर करते हैं डेसिबल में। किसमें मेजर करते हैं?
डेसिबल।
हाँ, आपकी जो आवाज़ सुनाई देती है आपके कानों में, उसको किसमें नापा जाता है? डेसिबल में, है ना, डेसिबल में। तो अभी ये देख लेना, ये आपका काम है कि देख, आपको पता करना है कि ह्यूमन ईयर कितने डेसिबल तक का साउंड सुन सकता है। ह्यूमन ईयर कितने डेसिमल का साउंड सुन सकता है, मतलब कितना लाउड साउंड सुन सकता है। एक आपके कानों की क्षमता है कि उतना लाउड साउंड सुन पाएंगे, उसके बाद कान आपके काम नहीं करेंगे, समझ गए ना, इसलिए उनके कानों की क्षमता है।
ये तो कान कर
अगला है ओजोन लेयर प्रिवेंट हार्मफुल, भाई कौन से रेडिएशन बताओ जी? अल्ट्रावायलेट। कौन से रेडिएशन?
अल्ट्रा वायलेट
जिनको हम यूवी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Radiation to reach on earth surface, earth surface में पहुंचने से आपको रोकते हैं, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन फाइव नंबर है। <clears throat> फाइव नंबर है आपके पास में, कह रहा है कि what is a water borne disease, मतलब गंदे पानी से कौन सा डिजीज होता है, उसका नाम है जॉन्डिस। क्या नाम है?
जॉइंट
हिंदी में पीलिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
बहुत सारी होती है।
पीलिया। हाँ, आंख वगैरह पीली हो जाती है, बहुत हड्डियों में दर्द होता है।
येलो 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 कुछ होता है ना।
हाँ <coughs> येलो, आंख वगैरह पूरा शरीर येलो पड़ जाता है, तो इसको बोलते हैं जॉन्डिस। क्या बोलते हैं? जॉन्डिस।
येलो फीवर
हाँ, येलो फीवर। तो ये जो होता है गंदा पानी पीने से होता है, समझ गए ना। Asthma is cause due to कौन सा पोल्यूशन? सिंपल यार, एयर पोल्यूशन। आस्थमा किसकी बीमारी? सांस की बीमारी है ना, और सांस की बीमारी किससे होगी? एयर पोल्यूशन से। समझ में आया? Question number nine, an increase in the temperature of the atmosphere due to the high level of green house gas. अगर ग्रीन हाउस गैसेस एक लिमिट से ज़्यादा हो जाती हैं, एक लिमिट से ज़्यादा, मान लीजिए इंडस्ट्री वगैरह हैं वो बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रही हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड जितना ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा ग्रीन हाउस होगा, उतना ज़्यादा क्या होगा, और अर्थ की गर्मी बढ़ेगी, अर्थ की गर्मी बढ़ेगी।
ज़्यादा। ग्रीन हाउस गर्मी बढ़ी गर्मी
तो ग्रीन हाउस गैसेस ज़्यादा होने के कारण अर्थ की गर्मी बढ़ती है, इस घटना को क्या बोलते हैं? ग्लोबल वार्मिंग।
ग्लोबल वार्मिंग चैप्टर पढ़ा हुआ
क्या बोलते हैं इसको? हाँ, तो इस घटना को बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग।
वार्मिंग
समझ में आ गया बेटा? तो इसको बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। आइए देखते हैं now down, dumping the solid waste cause. भाई डंप, अगर आप सॉलिड वेस्ट को डंप करोगे तो कौन सा पोल्यूशन होगा? क्या गंदी होगी? पानी गंदी होगी, ज़मीन गंदी होगी?
ज़मीन
ज़मीन गंदे होने को बोलते हैं सॉइल पोल्यूशन। कौन सा पोल्यूशन?
सॉइल पोल्यूशन ये भी आ गया।
हाँ बिल्कुल, सॉइल पोल्यूशन भी तो पोल्यूशन होता है ना।
समझ में आया ना? सॉइल पोल्यूशन भी पोल्यूशन होता है, जैसे अपन जो है कचरा वगैरह निकाल करके अगर हम ज़मीन पे फेंक देते हैं तो फिर वहाँ पर की ज़मीन किसी काम की नहीं होगी। अगर आप वहाँ पौधा लगाओगे तो उस ज़मीन पर पौधा नहीं उगेगा, तो सॉइल पॉल्यूट हो गई कि नहीं हुई? So that is called soil pollution. तो हमें कभी भी कचरा वगैरह जो है बाहर नहीं फेंकना चाहिए, सॉइल पॉल्यूट होती है उससे, ठीक है ना। अगला question third, material that can be decomposed are called. ऐसे मटेरियल जो अपने आप डिकम्पोज मतलब टूट जाते हैं, फिर ख़त्म हो जाते हैं, टूट टूट के उनको कीड़े खा जाते हैं। जैसे कोई भी जानवर मर जाता है ना, आपने देखा होगा बाहर कोई कीड़ा मर जाता है तो वो धीरे में गायब हो जाता है कि वहीं पड़ा रहता है?
गायब।
गायब हो जाता है, तो वो डिकम्पोज हो जाता है। क्या हो जाता है?
कंपोस्ट
ऐसे मटेरियल को हम क्या बोलते हैं? ऐसे मटेरियल को हम बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल। क्या बोलते हैं?
बायोडिग्रेडेबल डिग्रेडेबल
बायो डिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल मतलब अपने आप गायब हो जाने वाले मटेरियल उनको कहलाते हैं बायो।
अपने आप
हाँ, एक समय मतलब बायोलॉजिकली उनका डिकम्पोजिशन हो जाता है, बायोलॉजिकली उनमें बैक्टीरिया लग जाती हैं और बैक्टीरिया उनको ख़त्म कर देती हैं।
बैक्टीरिया ही फिर वो, वो दिखती क्यों नहीं है?
हाँ, बैक्टीरिया उनको, भाई जब बैक्टीरिया खा लेगी, छोटी छोटी होती है ना बैक्टीरिया, आपको नहीं दिखेगी बैक्टीरिया, बैक्टीरिया उनको ख़त्म कर देती है। समझ गए? अरे कोई भी छोटा सा कीड़ा अगर बाहर मर जाता है, टमाटर रख दो अपने आप, तो अब टमाटर अपने बस क्या एक साल तक रखा रहेगा कि गायब हो जाएगा?
गायब।
तो क्यों? क्योंकि वो बायोडिग्रेडेबल है।
हाँ बायोडिग्रेडेबल।
क्या है वो? हाँ, क्लियर हुआ? बट आप एक अपने घर के किसी कोने पर अपनी पेन रख दो, एक साल के बाद देखो, एक साल के बाद वो पेन खत्म हो जाएगी कि वहीं रहेगी?
नॉन बायोडिग्रेडेबल वही रहे।
वहीं रहेगी, क्योंकि वो non.
Non biodegradable
Exactly. Question number six बात करते हैं। Our surrounding that include both living and non living things make our. ऐसी अपनी सराउंडिंग जो कि जिसमें लिविंग और नॉन लिविंग दोनों चीज़ें हैं, वो क्या बनाती है अपना? हमारा सराउंडिंग जिसमें, अभी तो बताया था तुमने, जिसमें लिविंग और नॉन लिविंग दोनों हैं, वो क्या बनाते हैं?
environment
exactly environment. Environment की स्पेलिंग होती है E N V I R O N M E N T. Clear हो गया? इसको बोलते हैं एनवायरनमेंट। अगला क्वेश्चन है, following destroys statues and building. Statue और बिल्डिंग को कौन खराब कर देता है? एसिड रेन, है ना।
हाँ।
एसिड रेन जो होती है क्या कर देती है? खराब कर देती है। Okay, following pollution can lead to deafness. इसमें कौन सा पोल्यूशन है? डेफनेस मतलब बहरा, डेफनेस मतलब बहरा, तो बहरा कौन से?
बहरा। नॉइज़ पोल्यूशन
एग्जैक्टली, तो नॉइस पोल्यूशन जो होगा वो बहरेपन को लाता है। ओके, सो that is,
सिर्फ़ बहरापन को की और बीमारी।
नहीं, नॉइस पोल्यूशन का एग्जैक्टली रिलेशन बहरेपन से है, बाकी पोल्यूशंस का सेवन जो है वो अलग-अलग चीज़ों से है। डन, क्लियर हुआ?